Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम वीडियो शेयर करेंगे जूही यानी जैस्मिन ऑरिकुलेटम प्लांट के बारे में, और साथ ही ये वीडियो उन लोगों के लिए भी हेल्पफुल रहेगी जिनके किसी भी प्लांट पे कलियां तो आ रही हैं लेकिन वो खिल नहीं रही हैं या पीली होकर झड़ जा रही हैं। तो ये जो जूही का प्लांट है इसकी हमने कटिंग की थी, प्रूनिंग की थी, Fertilizer ऐड किया था, थोड़ी सी रूट्स की ट्रिमिंग भी कर दी थी। तो अब प्लांट की condition बहुत अच्छी है, लेकिन ये जो न्यू शूट्स नीचे की तरफ आ रही हैं, हमने आपसे कई बार कहा है कि जो प्लांट का स्टेम है वो पोर्शन आप क्लीन रखिए, इससे प्लांट की हाइट बढ़ती है। तो हाइट अच्छी जाएगी तो उसका देखने में भी लुक अच्छा आएगा थोड़ा सा। तो नीचे नीचे जितनी भी शूट्स आती हैं उनको हटा दीजिए। अगर ग्रोइंग सीजन है तो ये शूट्स भी ग्रो की जा सकती हैं, ये चल जाती हैं कभी-कभी, लेकिन अभी क्या है, टेम्परेचर हाई है और मौसम में भी काफ़ी गर्माहट है, यानी कि थोड़ी ह्यूमिडिटी हो, मौसम बारिश का हो तो ये चल सकती हैं, रेनी सीजन में चल जाती हैं। तो अभी हम ऐसे ही लगा देते हैं, हमें पता है ये नहीं ग्रोथ कर पाएंगी क्योंकि टेम्परेचर हाई है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी इस तरह से आप उसको लगा सकते हैं जो शूट्स होती हैं। अब बाकी जितनी भी ऊपर की शूट्स हैं, हेल्दी शूट्स हैं, सभी में कलियां बनने लगी हैं, रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा। इसीलिए कहते हैं टाइम से काम करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब हर शूट पे कलियां बन रही हैं। जब आप प्लांट की कटिंग प्रूनिंग कर देते हैं और रूट्स की ट्रिमिंग कर देते हैं फरवरी मार्च के टाइम पे, तो प्लांट में नई रूट्स बनती हैं और जब नई रूट्स बनती हैं तो और भी अच्छी ग्रोथ होती है, प्लांट को पोषण जो वो लेता है उसको लेने में आसानी हो जाती है। अब देखिए कलियां बहुत अच्छी हैं, तो ये टाइम है Fertilizer ऐड करने का, क्योंकि बहुत से लोग सोच लेते हैं कि अब तो कलियां आ गई, बस अब फूल खिलते रहेंगे, अब हमें कुछ भी नहीं करना, जबकि यही टाइम है आपको थोड़ा ध्यान देना है, मिट्टी की गुड़ाई करके खाद मिलाना है, क्योंकि अगर आपने खाद नहीं मिलाया और न्यूट्रिएंट्स की कमी हो गई, मान लीजिए पोषण की कमी हो गई, तो ये कलियां पीली हो जाएंगी, बिना खिले ही झड़ जाएंगी। और देखिए हर शूट पे इस पे कलियां हैं, लेकिन इसमें एक और खासियत होती है कि जो लीफ नोड होता है, यानी कि जहाँ से पत्तियां बन रही होती हैं, निकल रही होती हैं, वहीं वहीं इसमें और भी कलियां निकलती जाती हैं और इसीलिए इसका गुच्छा बन जाता है पूरा फूलों का। तो जब ग्रोइंग सीजन है, Flowering सीजन है, तो हर तीस दिन में आप चाहे दो मुट्ठी खाद डालिए गोबर का या वर्मी कंपोस्ट या जो भी आपके पास खाद है, लेकिन ज़रूर दीजिए। अब देखिए धीरे धीरे फूल खिलते जा रहे हैं तो खाद की ज़रूरत तो होगी ही। तो ये जितनी भी कलियां हैं ये आपकी लगभग अप्रैल के बाद से बननी शुरू हो जाती हैं। प्लांट में थोड़ा टाइम लगता है, लगभग एक महीने के अंदर अंदर ये पूरी कलियां बनकर तैयार हो जाती हैं जब से ये बनना शुरू होती हैं। तो अप्रैल के बाद से लगभग मई से ये आपको जो जूही का पौधा है, जो कि गर्मियों वाली जैस्मिन जो कहलाती है, खुशबूदार फूल का पौधा है, ये आपको मई से फूल देना शुरू कर देगा। अब देखिए मिट्टी की गुड़ाई हमने करी। अब हमारे यहाँ हम मोस्टली जो है काउडंग देते हैं, यानी गोबर की खाद, क्योंकि वही इजीली अवेलेबल होता है हमारे यहाँ, तो उसको ही हम दो तीन मुट्ठी इसमें डाल देते हैं। आप ये काम हर तीस दिन में कर सकते हैं। अब बहुत से लोग सोचेंगे कि क्या गर्मियों में ये नुकसान तो नहीं देगा, तो उस तरह से डालिए जैसे जो डीकम्पोज हो चुका गोबर की खाद है, बहुत पुराना गोबर की खाद है, वो इतना ज़्यादा गर्म नहीं होता है। जो नया खाद होता है वो बहुत गर्म होता है, तो उसका यूज़ आप ना करें। पुराना रखा हुआ आप खाद मिलाएं, या उपला जो होता है जिसको कंडे भी कहते हैं, कंडे जो होते हैं गोबर से जो बनाए जाते हैं, तो उसको भी आप पाउडर फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, पानी में भिगो कर दे सकते हैं, लिक्विड फॉर्म में दे सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मिट्टी की गुड़ाई करी, दो तीन मुट्ठी खाद डाल के इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी खाद नहीं है मान लीजिए, तो आप जो सब्जी के छिलके होते हैं, अब बहुत से लोग कहेंगे कि फंगस तो नहीं लगेगा, तो फंगस नहीं लगेगा। किनारे किनारे जो है पॉट के किनारे किनारे आप सब्जी के छिलके थोड़ी थोड़ी मिट्टी हटाकर छोटे छोटे टुकड़ों में उसको कट कर दीजिए और वो डाल दीजिए। और वो सब्जी के छिलके सूखे होने चाहिए, यानी कोई पल्प वगैरह नहीं डालना है, कुछ गीली चीज़ आपको नहीं डालनी है। जैसे मान लीजिए लौकी के छिलके हैं, गाजर के छिलके हैं, तो वो थोड़ा थोड़ा आप पॉट के साइड साइड में मिट्टी हटाकर जड़ों से दूर, पौधे की जड़ों से दूर, नहीं तो जड़ों में फंगस लग सकती है। अगर आप कहेंगे तो हम किसी वीडियो में वो करके भी दिखा देंगे आपको। तो इस तरह से कोई भी आपको पोषण देना है वो आप दीजिए पौधों को अपने अकॉर्डिंग। बहुत सारे तरीके हमने पहले भी बताए हुए हैं। और खाद देने से पहले पानी नहीं देना है, पानी देना है खाद मिलाने के बाद, जैसे कि अभी हमने किया। और एक बार प्लांट पे वाटर स्प्रे भी कर दीजिए, इससे गर्मियों में प्लांट को काफ़ी अच्छा लगता है, रिलैक्स फील करते हैं प्लांट्स। तो ये जो तरीका है ये अगर आप कलियां आने के समय कर लेंगे तो आपके प्लांट में अच्छी Flowering होगी और कलियां बिना खिले नहीं जड़ेंगी। झड़ रही हैं, पोषण भी ठीक है, धूप भी ठीक है, तो एक बात का और ध्यान रखिए, मिट्टी में जब ज़्यादा नमी होती है तब भी कलियां झड़ती हैं और ज़्यादा सूखापन होता है तब भी कलियां झड़ती हैं। इस बात का ध्यान रखिए, पोषण की कमी होगी तब भी कलियां झड़ेंगी और धूप कम मिलेगी तब भी कलियां झड़ेंगी। तो कम से कम चार घंटे की धूप ज़रूर दीजिए। फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आता तो पूछिएगा। Thank you.